सवाल प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह हैं। ए ए पंजाब से LokSabha के सदस्य, बी पंजाब से RajyaSabha के सदस्य, सी राजस्थान से RajyaSabha के सदस्य, डी असम से RajyaSabha के सदस्य। सही उत्तर है डी असम से RajyaSabha के सदस्य। सवाल प्रधानमंत्री है। ए LokSabha द्वारा निर्वाचित, बी संसद द्वारा चुने गए, सी राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त, डी LokSabha के बहुमत में पार्टी द्वारा नामित। सही उत्तर है सी राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत के प्रधानमंत्री के बारे में सही है? ए वह केवल उन लोगों में से अपना मंत्री चुनने के लिए स्वतंत्र है जो संसद के किसी भी सदन के सदस्य हैं। बी वह इस संबंध में भारत के राष्ट्रपति द्वारा उचित परामर्श के बाद अपने कैबिनेट सहयोगियों को चुन सकता है। सी उनके मंत्रिमंडल में मंत्रियों के रूप में सेवा करने वाले व्यक्तियों की पसंद में उनके पास पूर्ण विवेक है। डी भारत के राष्ट्रपति में निहित विवेकाधीन शक्तियों के कारण उनके पास अपने कैबिनेट सहयोगी की पसंद में केवल सीमित शक्ति है। सही उत्तर है सी उनके मंत्रिमंडल में मंत्रियों के रूप में सेवा करने वाले व्यक्तियों की पसंद में उनके पास पूर्ण विवेक है। सवाल भारत में एक मंत्री जो संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं है, उसके बाद मंत्री नहीं रहेगा। ए छह महीने, बी एक साल, सी दो साल, डी तीन साल। सही उत्तर है ए छह महीने। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत की संसद के संबंध में सत्य नहीं है? ए संविधान सरकार के संसदीय रूप के लिए प्रदान करता है। बी संसद का कार्य कैबिनेट के लिए प्रदान करना है। सी कैबिनेट की सदस्यता निचले सदन तक ही सीमित है। डी कैबिनेट को सदन के लोकप्रिय कक्ष में बहुमत का विश्वास प्राप्त है।
सही उत्तर है सी. कैबिनेट की सदस्यता निचले सदन तक ही सीमित है। सवाल मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? ए. संसद, बी. राष्ट्रपति, सी. लोकसभा के अध्यक्ष, डी. लोकसभा के अध्यक्ष और राज्यसभा के अध्यक्ष। सही उत्तर है ए. संसद। सवाल मंत्रिपरिषद निम्नलिखित में से किसके प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है? ए. प्रधानमंत्री, बी. राष्ट्रपति, सी. राज्यसभा, डी. लोकसभा। सही उत्तर है डी. लोकसभा। सवाल मंत्रिपरिषद के इस्तीफे के बाद निम्नलिखित में से कौन सी एक सही स्थिति नहीं है? ए. राष्ट्रपति शासन लगाया जाएगा। बी. राष्ट्रपति वैकल्पिक व्यवस्था तक जारी रखने के लिए कहेंगे। सी. वैकल्पिक व्यवस्था का मतलब नई सरकार बनाने के लिए जल्द से जल्द आम चुनाव कराना है। डी. नई सरकार के गठन तक निवर्तमान मंत्रिपरिषद के पास प्रभार हो सकता है। सही उत्तर है ए. राष्ट्रपति शासन लगाया जाएगा। सवाल केंद्रीय मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? ए. प्रधानमंत्री, बी. राष्ट्रपति, सी. संसद, डी. केवल लोकसभा के लिए। सही उत्तर है डी. केवल लोकसभा के लिए। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संविधान में स्पष्ट रूप से वर्णित नहीं है लेकिन एक परंपरा के रूप में पालन किया जाता है? ए. वित्त मंत्री को निचले सदन का सदस्य होना है। बी. निचले सदन में बहुमत खोने पर प्रधानमंत्री को इस्तीफा देना पड़ता है। सी. भारत के सभी हिस्सों को मंत्रिपरिषद में प्रतिनिधित्व किया जाना है। डी. कार्यकाल समाप्त होने से पहले राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के एक साथ कार्यालय छोड़ने की स्थिति में संसद के निचले सदन के अध्यक्ष राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेंगे।
सही उत्तर है बी. निचले सदन में बहुमत खोने पर प्रधानमंत्री को इस्तीफा देना पड़ता है। सवाल भारत में मंत्रिपरिषद निम्नलिखित में से किस प्रस्ताव को पेश कर सकती है? ए. अविश्वास प्रस्ताव, बी. निंदा प्रस्ताव, सी. स्थगन प्रस्ताव, डी. विश्वास प्रस्ताव। सही उत्तर है डी. विश्वास प्रस्ताव। सवाल बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव पारित होने पर मंत्रिपरिषद को इस्तीफा देना पड़ता है। ए. लोकसभा, बी. राज्यसभा, सी. दोनों सदन अलग अलग, डी. संयुक्त बैठक में दोनों सदनों। सही उत्तर है ए. लोकसभा। सवाल इस्तीफा देने के बाद किसी मंत्री को लोकसभा में बयान देने के लिए किसकी अनुमति की आवश्यकता होती है? ए. प्रधानमंत्री, बी. वक्ता, सी. राष्ट्रपति, डी. सुप्रीम कोर्ट, ई. उपरोक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है बी. वक्ता। सवाल लोकसभा में मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पेश करने वाले सदस्यों की कम से कम संख्या है। ए. बीस, बी. तीस, सी. चालीस, डी. पचास। सही उत्तर है डी. पचास। सवाल ऑफिस ऑफ प्रॉफिट कौन तय करेगा? ए. राष्ट्रपति और राज्यपाल, बी. केंद्रीय संसद, सी. सुप्रीम कोर्ट, डी. संघ लोक सेवा आयोग। सही उत्तर है बी. केंद्रीय संसद। सवाल भारतीयराजव्यवस्था में कार्यपालिका किसके अधीन है? ए. न्यायपालिका, बी. विधानमंडल, सी. चुनाव आयोग, डी. संघ लोक सेवा आयोग। सही उत्तर है बी. विधानमंडल। सवाल मध्य प्रदेश के कौन से नेता नेहरू के मंत्रिमंडल में पहले रक्षा मंत्री और बाद में गृह मंत्री बने? A. Prakash Chandra Sethi, B. Ravishankar Shukla, C. Kailash Nath Katju, D. Dwarka Nath Mishra.
सही उत्तर है सी. कैलाशनाथ काटजू। सवाल स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? A. Gulzari Lal Nanda, B. R K Shanmukh Chetty, C. Krishnamachari, D. Sarojini Naidu. सही उत्तर है बी. आर के शनमुख चेट्टी। सवाल स्वातंत्र्योत्तर भारत के प्रथम मंत्रिमंडल में कानून मंत्री कौन थे? A. K M Munshi, B. S P Mukherjee, C. Baldev Singh, D. B R Ambedkar. सही उत्तर है डी. बी आर अंबेडकर। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान में प्रकट नहीं होता है? ए. वार्षिक वित्तीय विवरण, बी. विनियोग विधेयक, सी. बजट, डी. भारत के समेकित कोष। सही उत्तर है सी. बजट। सवाल भारत के बारहवें प्रधानमंत्री कौन थे? A. Chandrashekhar, B. Deve Gowda, C. I K Gujral, D. A B Vajpayee. सही उत्तर है बी. देवेगौड़ा। सवाल भारत के बाहर किस प्रधानमंत्री की मृत्यु हुई? A. Jawaharlal Nehru, B. Morarji Desai, C. Lal Bahadur Shastri, D. Charan Singh. सही उत्तर है सी. लाल बहादुर शास्त्री। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति प्रधानमंत्री का पद संभालने से पहले किसी भी राज्य का मुख्यमंत्री नहीं था? A. Morarji Desai, B. P V Narasimha Rao, C. Charan Singh, D. Chandrashekhar. सही उत्तर है डी. चंद्रशेखर। सवाल निम्नलिखित में से कौन अपने प्रधानमंत्रित्व काल में LokSabha का सदस्य था? A. Deve Gowda, B. I K Gujral, C. Chandrashekhar, D. Doctor Manmohan Singh.
सही उत्तर है सी. चंद्रशेखर। सवाल भारत के निम्नलिखित प्रधानमंत्रियों में से कौन अपने कार्यकाल के दौरान संसद में कभी उपस्थित नहीं हुआ? A. Atal Bihari Vajpayee, B. V P Singh, C. Chandrashekhar, D. Chaudhary Charan Singh. सही उत्तर है डी. चौधरी चरण सिंह। सवाल संविधान में मंत्रिमंडल कैबिनेट शब्द का उल्लेख केवल एक बार हुआ है और वह संविधान में है। ए. अनुच्छेद तीन सौ बावन, बी. अनुच्छेद चौहत्तर, सी. अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, डी. अनुच्छेद छिहत्तर। सही उत्तर है ए. अनुच्छेद तीन सौ बावन। सवाल उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण की नीति को प्रधानमंत्री द्वारा नई आर्थिक नीति के रूप में घोषित किया गया था। A. Rajiv Gandhi, B. Vishwanath Pratap Singh, C. P V Narasimha Rao, D. Atal Bihari Vajpayee. सही उत्तर है सी. पी वी नरसिम्हा राव। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा कथन डॉक्टर मनमोहन सिंह के लिए सही नहीं है? ए. भारत के पूर्व वित्त मंत्री, बी. भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर, सी. वित्त आयोग के पूर्व अध्यक्ष, डी. आईएमएफ में भारत के पूर्व प्रतिनिधि। सही उत्तर है सी. वित्त आयोग के पूर्व अध्यक्ष। सवाल निम्नलिखित संवैधानिक संशोधनों में से कौन सा एक कहता है कि मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या LokSabha के सदस्यों की कुल संख्या के 15 प्रतिशत से अधिक नहीं होगी? ए. नब्बेवां, बी. इक्यानवेवां, सी. बानवेवां, डी. तिरानवेवां। सही उत्तर है बी. इक्यानवेवां। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा आधिकारिक दस्तावेज भारत से संबंधित है? ए. ग्रीन पेपर, बी. श्वेत पत्र, सी. पीली किताब, डी. ब्लू बुक।
सही उत्तर है बी श्वेत पत्र। सवाल भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद हर राज्य की कार्यकारी शक्ति का प्रयोग इस प्रकार किया जाएगा कि संघ की कार्यकारी शक्ति के प्रयोग में बाधा या पूर्वाग्रह न हो का वर्णन करता है? ए. अनुच्छेद दो सौ सत्तावन, बी. अनुच्छेद दो सौ अट्ठावन, सी. अनुच्छेद तीन सौ पचपन, डी. अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। सही उत्तर है ए. अनुच्छेद दो सौ सत्तावन। सवाल केंद्रीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन किसकी रिपोर्ट पर आधारित है? A. Gopalaswami Ayyangar, B. K M Munshi, C. T T Krishnamachari, D. B C Roy. सही उत्तर है ए. गोपालस्वामी अयंगर। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? A. J L Nehru Shantivan, B. L B Shastri Vijayaghat, C. Indira Gandhi Shakti Sthal, D. Rajiv Gandhi Karmabhoomi. सही उत्तर है डी. राजीव गांधी कर्मभूमि। सवाल जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? A. J L Nehru, B. Lal Bahadur Shastri, C. Chaudhary Charan Singh, D. Indira Gandhi. सही उत्तर है बी. लाल बहादुर शास्त्री। सवाल भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कैसे होती है? ए. संसद द्वारा, बी. राष्ट्रपति द्वारा, सी. संसद की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा, डी. मुख्य न्यायाधीश द्वारा। सही उत्तर है बी. राष्ट्रपति द्वारा। सवाल निम्नलिखित में से किसे सरकार का पहला विधि अधिकारी माना जाता है? भारत की ए. भारत के मुख्य न्यायाधीश, B. Solicitor general, C. Attorney general, D. Advocate general. सही उत्तर है सी. अटॉर्नी जनरल। सवाल कानूनी मामलों पर भारत सरकार को सलाह कौन देता है? A. Attorney general, B. Supreme court के मुख्य न्यायाधीश, सी. अध्यक्ष विधि आयोग, डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही उत्तर है ए. अटॉर्नी जनरल। सवाल निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करता करती है? ए. भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, बी. मुख्य चुनाव आयुक्त, सी. लोकसभा के अध्यक्ष, डी. भारत के अटॉर्नी जनरल। सही उत्तर है डी. भारत के अटॉर्नी जनरल। सवाल भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार है? ए. भारत के solicitor general, B. Supreme court के मुख्य न्यायाधीश, सी. सचिव कानून मंत्रालय, डी. भारत के अटॉर्नी जनरल। सही उत्तर है डी. भारत के अटॉर्नी जनरल। सवाल निम्नलिखित में से किसके पास अपने कर्तव्यों के प्रदर्शन में भारत के क्षेत्र में सभी अदालतों में सुनवाई का अधिकार होगा? A. Advocate general, B. Attorney general, C. अतिरिक्त महाधिवक्ता, डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है बी. अटॉर्नी जनरल। सवाल बिना सदस्य बने संसद के किसी भी सदन में कौन भाग ले सकता है? ए. भारत के मुख्य न्यायाधीश, बी. भारत के अटॉर्नी जनरल, सी. मुख्य चुनाव आयुक्त, डी. राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष। सही उत्तर है बी. भारत के अटॉर्नी जनरल। सवाल भारत सरकार के किस अधिकारी को सदस्य न होते हुए भी भारत की संसद की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार है? ए. उपाध्यक्ष, बी. भारत के अटॉर्नी जनरल, सी. नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, डी. चुनाव आयुक्त। सही उत्तर है बी. भारत के अटॉर्नी जनरल। सवाल निम्नलिखित में से किसे बोलने और अन्यथा संसद के किसी भी सदन की कार्यवाही में भाग लेने और किसी भी संसदीय समिति का सदस्य होने का अधिकार है लेकिन वोट देने का अधिकार नहीं है? ए. भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, बी. भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त, सी. भारत के वित्त आयोग के अध्यक्ष, डी. भारत के अटॉर्नी जनरल।
सही उत्तर है डी भारत के अटॉर्नी जनरल। सवाल निम्नलिखित में से कौन संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही में भाग ले सकता है? ए उपाध्यक्ष, बी सॉलिसिटर जनरल, सी मुख्य न्यायाधीश, डी अटॉर्नी जनरल। सही उत्तर है डी अटॉर्नी जनरल। सवाल निम्नलिखित में से किसे संसद को संबोधित करने का अधिकार है? ए भारत के अटॉर्नी जनरल, बी भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त, सी भारत के मुख्य न्यायाधीश, डी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। सही उत्तर है ए भारत के अटॉर्नी जनरल। सवाल भारत का सॉलिसिटर जनरल है। ए एक प्रशासनिक अधिकारी, बी एक कानूनी सलाहकार, सी प्रधानमंत्री के सलाहकार, डी भारत के राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए एक कानून अधिकारी। सही उत्तर है बी एक कानूनी सलाहकार। सवाल निम्नलिखित में से कौन राज्य सरकार का कानूनी सलाहकार है? ए महाधिवक्ता, B attorney general, C solicitor general, D नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। सही उत्तर है ए महाधिवक्ता। सवाल भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? ए राष्ट्रपति, बी लोकसभा के अध्यक्ष, सी योजना आयोग के अध्यक्ष, डी वित्त मंत्री। सही उत्तर है ए राष्ट्रपति। सवाल भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति की जाती है? ए अनुच्छेद 146, बी अनुच्छेद 147, सी अनुच्छेद 148, डी अनुच्छेद एक सौ उनचास। सही उत्तर है सी अनुच्छेद 148। सवाल संघ के खातों से संबंधित भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट सबसे पहले निम्नलिखित में से किसके पास जमा की जाती है? ए लोक लेखा समिति के अध्यक्ष, बी लोकसभा के अध्यक्ष, सी भारत के कानून मंत्री, डी भारत के राष्ट्रपति।
सही उत्तर है डी. भारत के राष्ट्रपति। सवाल भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यालय बनाया गया। ए. संसद के एक अधिनियम के माध्यम से। बी. संविधान द्वारा। सी. एक कैबिनेट संकल्प के माध्यम से। डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है बी. संविधान द्वारा। सवाल भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यकाल है। ए. चार साल, बी. पाँच साल, सी. छह साल, डी. सात साल। सही उत्तर है सी. छह साल। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के बारे में सही नहीं है? ए. वह राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। बी. उनका वेतन सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के बराबर है। सी. वह सेवानिवृत्ति के बाद किसी और सरकारी कार्यालय के लिए अयोग्य है। डी. उसे राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है। सही उत्तर है डी. उसे राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा कर्तव्य भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक द्वारा नहीं किया जाता है? ए. भारत की संचित निधि से सभी व्यय पर लेखा परीक्षा और रिपोर्ट करने के लिए। बी. आकस्मिकता निधि और सार्वजनिक खातों से सभी व्यय पर लेखा परीक्षा और रिपोर्ट करने के लिए। सी. सभी व्यापार, निर्माण, लाभ और हानि खातों पर लेखा परीक्षा और रिपोर्ट करने के लिए। डी. सार्वजनिक धन की प्राप्ति और जारी करने को नियंत्रित करने के लिए और यह सुनिश्चित करने के लिए कि सार्वजनिक राजस्व राजकोष में दर्ज किया गया है। सही उत्तर है डी. सार्वजनिक धन की प्राप्ति और जारी करने को नियंत्रित करने के लिए और यह सुनिश्चित करने के लिए कि सार्वजनिक राजस्व राजकोष में दर्ज किया गया है। सवाल नियंत्रक महालेखा परीक्षक की टिप्पणियों पर उचित कार्रवाई करने का अंतिम उत्तरदायित्व किसके पास निहित है? ए. भारत के राष्ट्रपति, बी. सुप्रीम कोर्ट, सी. संसद, डी. राष्ट्रीय विकास परिषद।
सही उत्तर है सी. संसद। सवाल निम्नलिखित में से कौन संसद की लोक लेखा समिति की बैठकों में भाग लेता है? ए. भारत के अटॉर्नी जनरल, बी. भारत के सॉलिसिटर जनरल, सी. भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है सी. भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। सवाल नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। उसे हटाया जा सकता है। ए. राष्ट्रपति द्वारा, बी. संसद के दोनों सदनों के एक अभिभाषण पर, सी. सुप्रीम कोर्ट द्वारा, डी. सर्वोच्च न्यायालय द्वारा राष्ट्रपति की सिफारिश पर। सही उत्तर है बी. संसद के दोनों सदनों के एक अभिभाषण पर। सवाल भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किसके मित्र एवं मार्गदर्शक हैं? ए. चयन समिति, बी. अनुमान समिति, सी. प्रधानमंत्री, डी. लोक लेखा समिति। सही उत्तर है डी. लोक लेखा समिति। सवाल सार्वजनिक धन का संरक्षक किसे कहा जाता है? ए. राष्ट्रपति, बी. नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, सी. संसद, डी. मंत्रिपरिषद। सही उत्तर है बी. नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। सवाल सी ए जी भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के रूप में कार्य करता है। ए. लोगों की स्वतंत्रता के संरक्षक, बी. सार्वजनिक वित्त के अभिभावक, सी. सरकार के मुख्य कानूनी सलाहकार, ड. इन सब का संरक्षक। सही उत्तर है बी. सार्वजनिक वित्त के अभिभावक। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? सार्वजनिक वित्त सरकार की वित्तीय गतिविधियों का अध्ययन करता है। ये होते हैं। ए. सार्वजनिक व्यय का विश्लेषण, बी. सार्वजनिक राजस्व, सी. वित्तीय प्रशासन, डी. वाणिज्यिक बैंक का कामकाज।
सही उत्तर है डी वाणिज्यिक बैंक का कामकाज। सवाल सरकार में सर्वोच्च रैंकिंग नागरिक अधिकारी कौन है? भारत की ए दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर, बी भारत के रक्षा सचिव, सी भारत के कैबिनेट सचिव, डी भारत के प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव। सही उत्तर है सी भारत के कैबिनेट सचिव। सवाल भारत सरकार की वरीयता तालिका में निम्नलिखित में से कौन भारत के मुख्य न्यायाधीश के ऊपर आता आती है? ए भारत के अटॉर्नी जनरल, बी पूर्व राष्ट्रपतियों, chief of staff, D Lok Sabha के अध्यक्ष। सही उत्तर है बी पूर्व राष्ट्रपतियों। सवाल भारतीय प्रोटोकॉल के अनुसार निम्नलिखित में से कौन वरीयता क्रम में सर्वोच्च स्थान पर है? ए उप प्रधानमंत्री, बी पूर्व राष्ट्रपति, सी अपने राज्य के भीतर एक राज्य के राज्यपाल, डी लोकसभा के अध्यक्ष। सही उत्तर है सी अपने राज्य के भीतर एक राज्य के राज्यपाल। सवाल भारत सरकार में सर्वोच्च नागरिक अधिकारी कौन होता है? ए गृह सचिव, बी रक्षा सचिव, सी कैबिनेट सचिव, डी दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर। सही उत्तर है सी कैबिनेट सचिव। सवाल निम्नलिखित पदाधिकारियों पर विचार करें। एक कैबिनेट सचिव, दो मुख्य चुनाव आयुक्त, तीन केंद्रीय कैबिनेट मंत्री, चार भारत के मुख्य न्यायाधीश। वरीयता क्रम में इनका सही क्रम है ए तीन चार दो एक, बी चार तीन एक दो, सी चार तीन दो एक, डी तीन चार एक दो। सही उत्तर है सी फोर थ्री टू एक। सवाल लोकसभा के चुनाव के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है?
ए. चुनाव वयस्क मताधिकार के आधार पर होते हैं। बी. चुनाव आयोग को चुनाव कराने की आवश्यकता है। सी. मतदाता सूची भारत के राष्ट्रपति के निर्देशन और नियंत्रण में तैयार की जाती है। डी. चुनाव आयोग के अनुरोध पर राष्ट्रपति को चुनाव आयोग को ऐसे कर्मचारी उपलब्ध कराने की आवश्यकता होती है जो उसके कार्यों के निर्वहन के लिए आवश्यक हो सकते हैं। सही उत्तर है सी. मतदाता सूची भारत के राष्ट्रपति के निर्देशन और नियंत्रण में तैयार की जाती है। सवाल LokSabha चुनाव का एक उम्मीदवार अपनी सुरक्षा राशि खो देता है अगर उसे नहीं मिलता है। ए. वैध वोटों का एक तिहाई, बी. वैध वोटों का एक चौथाई, सी. वैध वोटों का एक बटा पाँच, डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं। सवाल LokSabha का चुनाव लड़ने के लिए किसी व्यक्ति के लिए निर्धारित न्यूनतम आयु क्या है? ए. 18 साल, बी. 21 साल, सी. 25 साल, ड. इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है सी. 25 साल। सवाल LokSabha के चुनाव के लिए नामांकन पत्र किसके द्वारा दाखिल किया जा सकता है? ए. भारत में रहने वाला कोई भी, बी. उस निर्वाचन क्षेत्र का निवासी जहां से चुनाव लड़ा जाना है, सी. भारत का कोई भी नागरिक जिसका नाम निर्वाचन क्षेत्र के मतदाता सूची में दिखाई देता है, डी. भारत का कोई भी नागरिक। सही उत्तर है सी. भारत का कोई भी नागरिक जिसका नाम निर्वाचन क्षेत्र के मतदाता सूची में दिखाई देता है। सवाल चौरासीवें संशोधन अधिनियम ने 1971 की जनगणना के आधार पर LokSabha में मौजूदा सीटों की कुल संख्या को स्थिर कर दिया है। वर्ष के बाद की जाने वाली पहली जनगणना तक वे अपरिवर्तित रहेंगे। ए. 2010, बी. 2015, सी. 2021, डी. 2026।
सही उत्तर है डी 2026। सवाल भारत के संविधान में निर्धारित लोकसभा की अधिकतम शक्ति है। ए पाँच सौ सैंतालीस, बी पाँच सौ पैंतालीस, सी पाँच सौ बावन, ड इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है सी पाँच सौ बावन। सवाल के संशोधन द्वारा लोकसभा की सदस्य संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कर दी गई। ए इकतीस, बी पैंतीसवां, सी बयालीसवां, डी पैंतालीसवें। सही उत्तर है ए इकतीस। सवाल भारत के संविधान के अनुच्छेद बयासी के अनुसार लोकसभा में राज्यों को सीटों का आवंटन जनगणना के आधार पर होता है। ए 1961, बी 1971, सी 1981, डी 1991। सही उत्तर है बी 1971। सवाल लोकसभा में राज्यवार सीट आवंटन पर आधारित है। आबादी, बी क्षेत्र, सी गरीबी, डी भाषा। सही उत्तर है आबादी। सवाल लोकसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए कोई आरक्षण नहीं है। ए अरुणाचल प्रदेश, बी जम्मू और कश्मीर, सी मेघालय, डी उपरोक्त सभी। सही उत्तर है डी उपरोक्त सभी। सवाल लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण किन राज्यों में मौजूद नहीं है? ए केरल और तमिलनाडु, बी कर्नाटक और केरल, सी तमिलनाडु और कर्नाटक, डी उपरोक्त सभी। सही उत्तर है डी उपरोक्त सभी। सवाल लोकसभा सचिवालय किसके सीधे नियंत्रण में आता है? ए केंद्रीय गृह मंत्रालय, बी संसदीय मामलों के मंत्रालय, सी प्रधानमंत्री, डी लोकसभा के अध्यक्ष।
सही उत्तर है डी लोकसभा के अध्यक्ष। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा राज्य लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों का प्रतिनिधित्व करने वाले सदस्यों की सबसे बड़ी संख्या का चुनाव करता है? A. Andhra Pradesh, B. Bihar, C. Madhya Pradesh, D. Maharashtra. सही उत्तर है सी. मध्य प्रदेश। सवाल लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय से उम्मीदवारों को नियुक्त करने की शक्ति किसके पास है? ए. अल्पसंख्यक आयोग, बी. भारत के राष्ट्रपति, सी. प्रधानमंत्री, डी. उपाध्यक्ष। सही उत्तर है बी. भारत के राष्ट्रपति। सवाल भारत के संविधान में राज्यों की विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधित्व का प्रावधान किसके अंतर्गत किया गया है? ए. अनुच्छेद 330, बी. अनुच्छेद 331, सी. अनुच्छेद 332, डी. अनुच्छेद 333। सही उत्तर है डी. अनुच्छेद 333। सवाल राष्ट्रपति द्वारा आंग्ल भारतीय समुदाय से कितने सदस्यों को नामित किया जा सकता है यदि उनकी राय है कि समुदाय का सदन में पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है? ए. तीन, बी. पाँच, सी. एक, डी. दो। सही उत्तर है डी. दो। सवाल भारत के राष्ट्रपति प्रतिनिधित्व देने के लिए लोकसभा में दो सदस्यों को नामित कर सकते हैं। ए. भारतीय ईसाई, बी. एंग्लो इंडियन, सी. बौद्ध, डी. पारसी। सही उत्तर है बी. एंग्लो इंडियन। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित है? ए. छह और बाईस, बी. तेरहवीं और अड़तीसवीं, सी. सातवीं और इकतीसवीं, डी. ग्यारहवीं और बयालीसवीं।
सही उत्तर है सी. सातवीं और इकतीसवीं। सवाल कार्यकाल पूरा होने से पहले लोकसभा को भंग किया जा सकता है। ए. राष्ट्रपति के विवेक से, बी. प्रधानमंत्री के विवेक से, सी. लोकसभा के अध्यक्ष के विवेक से, डी. प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा। सही उत्तर है डी. प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा। सवाल कार्यकाल पूरा होने से पहले लोकसभा को भंग किया जा सकता है। ए. राष्ट्रपति की इच्छा से, बी. स्पीकर द्वारा, सी. मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा, डी. अध्यक्ष द्वारा अध्यक्ष की सिफारिश पर। सही उत्तर है सी. मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा। सवाल इक्कीसवां, कम से कम लोकसभा का सत्र बुलाया जाता है। ए. साल में एक बार, बी. साल में दो बार, सी. एक वर्ष में तीन बार, डी. साल में चार बार। सही उत्तर है बी. साल में दो बार। सवाल लोकसभा और राज्यसभा का कोरम होता है। ए. कुल सदस्यता का एक बटा पाँच, बी. कुल सदस्यता का एक बटा छह, सी. कुल सदस्यता का एक बटा दस, डी. कुल सदस्यता का एक बटा आठ। सही उत्तर है सी. कुल सदस्यता का एक बटा दस। सवाल लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या हो सकती है। ए. 540, बी. 545, सी. 550, डी. 555। सही उत्तर है सी. 550। सवाल लोकसभा के सदस्यों की निश्चित संख्या कितनी होती है? ए. 541, बी. 543, सी. 444, डी. 545। सही उत्तर है डी. 545। सवाल लोकसभा सचिवालय किसके सीधे पर्यवेक्षण में आता है? ए. गृह मंत्रालय, बी. संसदीय मामलों के मंत्रालय, सी. भारत के राष्ट्रपति, डी. लोकसभा अध्यक्ष।
सही उत्तर है डी लोकसभा अध्यक्ष। सवाल केंद्र शासित प्रदेशों को प्रतिनिधित्व मिलता है। ए लोकसभा, बी राज्यसभा, सी संसद के दोनों सदनों, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है सी संसद के दोनों सदनों। सवाल लोकसभा की बैठक किसके द्वारा समाप्त की जा सकती है? ए स्थगन, बी सत्रावसान, सी विघटन, डी उपरोक्त सभी। सही उत्तर है डी उपरोक्त सभी। सवाल लोकसभा के सत्र का सत्रावसान करने के लिए निम्नलिखित में से किसे अधिकृत किया गया है? वक्ता, बी अटॉर्नी जनरल, सी संसदीय मंत्री, डी राष्ट्रपति। सही उत्तर है डी राष्ट्रपति। सवाल लोकसभा का कार्यकाल। ए किसी भी परिस्थिति में बढ़ाया नहीं जा सकता। बी एक बार में छह महीने तक बढ़ाया जा सकता है। सी आपातकाल की उद्घोषणा के दौरान एक बार में एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। डी आपातकाल की उद्घोषणा के दौरान एक बार में दो साल के लिए बढ़ाया जा सकता है। सही उत्तर है सी आपातकाल की उद्घोषणा के दौरान एक बार में एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। सवाल किस लोकसभा का कार्यकाल लगभग छह वर्ष का था? ए पांचवीं लोकसभा, बी सातवीं लोकसभा, सी नौवीं लोकसभा, डी ग्यारहवीं लोकसभा। सही उत्तर है ए पांचवीं लोकसभा। सवाल भारत के किस राज्य का लोकसभा और राज्यसभा में सर्वाधिक प्रतिनिधित्व है? A Uttar Pradesh, B Madhya Pradesh, C Maharashtra, D Andhra Pradesh. सही उत्तर है ए उत्तर प्रदेश। सवाल जहां तक लोकसभा में प्रतिनिधित्व का संबंध है, कौन से राज्य दूसरे और तीसरे स्थान पर हैं? ए महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल, बी मध्य प्रदेश और तमिलनाडु, सी मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, डी बिहार और मध्य प्रदेश।
सही उत्तर है ए. महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल। सवाल उत्तर प्रदेश के बाद सर्वाधिक लोकसभा सीटें किसे आवंटित की गई हैं? A. Andhra Pradesh, B. Bihar, C. Maharashtra, D. Paschim Bengal. सही उत्तर है सी. महाराष्ट्र। सवाल राजस्थान राज्य को कितनी लोकसभा सीटें आवंटित की गई हैं? ए. सत्ताईस, बी. छब्बीस, सी. पच्चीस, डी. चौबीस। सही उत्तर है सी. पच्चीस। सवाल लोकसभा के चुनाव के मामले में सामान्य श्रेणी के उम्मीदवारों और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवारों द्वारा जमा की गई सुरक्षा राशि क्रमशः है ए. बैकक्वोट पाँच हजार और बैकक्वोट दो हजार पाँच सौ, बी. बैकक्वोट दस हजार और बैकक्वोट दो हजार पाँच सौ, सी. बैकक्वोट दस हजार और बैकक्वोट पाँच हजार, डी. बैकक्वोट पच्चीस हजार और बैकक्वोट बारह हजार पाँच सौ। सही उत्तर है डी. बैकक्वोट पच्चीस हजार और बैकक्वोट बारह हजार पाँच सौ। सवाल निम्नलिखित राज्यों में से किस जोड़ी में लोकसभा की समान सीटें हैं? ए. पंजाब और असम, बी. गुजरात और राजस्थान, सी. मध्य प्रदेश और तमिलनाडु, डी. आंध्र प्रदेश और राजस्थान। सही उत्तर है डी. आंध्र प्रदेश और राजस्थान। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? लोकसभा में राज्यों की सीटें। ए. आंध्र प्रदेश 25, बी. असम 13, सी. पंजाब 13, डी. पश्चिम बंगाल 42। सही उत्तर है बी. असम 13। सवाल निम्नलिखित में से किस राज्य से लोकसभा के दो सदस्य चुने जाते हैं? A. Tripura, B. Mizoram, C. Nagaland, D. Sikkim.
सही उत्तर है ए. त्रिपुरा। सवाल राज्यों, संघ राज्य क्षेत्रों के निम्नलिखित समूह में से किसमें लोकसभा की केवल एक सीट है? A. Goa, Meghalaya, Nagaland, B. Manipur, Dadra और नगर हवेली, पुडुचेरी, सी. अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, लक्षद्वीप, डी. चंडीगढ़, सिक्किम, मिजोरम। सही उत्तर है डी. चंडीगढ़, सिक्किम, मिजोरम। सवाल परिसीमन के बाद उत्तर प्रदेश में मतदाताओं की संख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा लोकसभा क्षेत्र है। A. Amethi, B. Unnao, C. Lucknow, D. Baghpat. सही उत्तर है बी. उन्नाव। सवाल किसी निर्वाचन क्षेत्र के संसदीय चुनावों के लिए अधिकतम व्यय सीमा क्या है? ए. बैकक्वोट 25 लाख, बी. बैकक्वोट 40 लाख, सी. बैकक्वोट 70 लाख, डी. बैकक्वोट 1 करोड़। सही उत्तर है सी. बैकक्वोट 70 लाख। सवाल लोकसभा का पहला आम चुनाव हुआ था। ए. उन्नीस सौ उनचास, बी. उन्नीस सौ बावन, सी. उन्नीस सौ पचास, डी. उन्नीस सौ चौवन। सही उत्तर है बी. उन्नीस सौ बावन। सवाल नौवीं लोकसभा को भंग कर दिया गया था। ए. तेरह मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे, बी. जून उन्नीस सौ छियानवे, सी. अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे, डी. फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे। सही उत्तर है ए. तेरह मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे। सवाल भारत की बारहवीं लोकसभा का चुनाव हुआ था। ए. अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे, बी. जून उन्नीस सौ छियानवे, सी. अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे, डी. फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे। सही उत्तर है डी. फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे। सवाल लोकसभा का नेता कौन होता है? ए. राष्ट्रपति, बी. प्रधानमंत्री, सी. वक्ता, डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही उत्तर है बी. प्रधानमंत्री। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ा क्षेत्रफल के अनुसार लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र है? ए. कांगड़ा, बी. लद्दाख, ग. कच्छ, डी. भीलवाड़ा। सही उत्तर है बी. लद्दाख। सवाल एमपी की एक सीट की लगातार अवधि के लिए सदन से अनुपस्थित रहने पर रिक्त घोषित किया जा सकता है। ए. छह महीने, बी. दो महीने, सी. तीन महीने, डी. एक वर्ष। सही उत्तर है बी. दो महीने। सवाल भारत में लोकसभा अध्यक्ष है। ए. मनोनीत, बी. चुना, सी. निर्वाचित, डी. नियुक्त। सही उत्तर है बी. चुना। सवाल लोकसभा के अध्यक्ष का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है? ए. संसद के सभी सदस्य, बी. सीधे जनता, सी. लोकसभा के सभी सदस्य, डी. बहुमत में पार्टियों के सदस्य। सही उत्तर है सी. लोकसभा के सभी सदस्य। सवाल निम्नलिखित में से कौन कार्यालय की शपथ नहीं लेता है? ए. राष्ट्रपति, बी. उपाध्यक्ष, सी. प्रधानमंत्री, डी. अध्यक्ष। सही उत्तर है डी. अध्यक्ष। सवाल लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करता है? ए. भारत के प्रधानमंत्री, बी. भारत के राष्ट्रपति, सी. लोकसभा के उपाध्यक्ष, डी. भारत के उपराष्ट्रपति। सही उत्तर है सी. लोकसभा के उपाध्यक्ष। सवाल लोकसभा के अध्यक्ष को कैसे हटाया जा सकता है? ए. लोकसभा के एक संकल्प द्वारा उपस्थित सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से पारित किया गया। बी. सदन के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित लोकसभा के एक संकल्प द्वारा। सी. प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा। डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही उत्तर है बी। सदन के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित लोकसभा के एक संकल्प द्वारा। सवाल लोकसभा के अध्यक्ष को उनके कार्यकाल की समाप्ति से पहले उनके कार्यालय से हटाया जा सकता है। ए. प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा। बी. यदि लोकसभा उसके प्रभाव के लिए एक संकल्प पारित करती है। सी. ये लोकसभा और प्रधानमंत्री ऐसा तय करते हैं। डी. यदि संसद के दोनों सदन इस आशय का प्रस्ताव पारित करते हैं। सही उत्तर है बी. यदि लोकसभा उसके प्रभाव के लिए एक संकल्प पारित करती है। सवाल लोकसभा के अध्यक्ष को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? ए. सदन के सदस्यों के बहुमत द्वारा पारित लोकसभा का एक संकल्प। बी. सदन के सदस्यों का दो तिहाई बहुमत। सी. राष्ट्रपति का आदेश। डी. संसद का एक साधारण बहुमत। सही उत्तर है ए. सदन के सदस्यों के बहुमत द्वारा पारित लोकसभा का एक संकल्प। सवाल अध्यक्ष के कार्यालय के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ए. वह राष्ट्रपति की खुशी के दौरान पद धारण करता है। बी. उसे अपने चुनाव के समय सदन का सदस्य होने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन उसके चुनाव की तारीख से छह महीने के भीतर सदन का सदस्य बनना होगा। सी. यदि सदन अपने सामान्य कार्यकाल के अंत से पहले भंग हो जाता है तो वह अपना कार्यालय खो देता है। डी. यदि वह इस्तीफा देना चाहता है तो उसके इस्तीफे का पत्र उपाध्यक्ष को संबोधित किया जाना है। सही उत्तर है डी। यदि वह इस्तीफा देना चाहता है तो उसके इस्तीफे का पत्र उपाध्यक्ष को संबोधित किया जाना है। सवाल आमतौर पर प्रोटेम स्पीकर के रूप में किसे नियुक्त किया जाता है? ए. निवर्तमान लोकसभा के अध्यक्ष। बी. उप निवर्तमान लोकसभा अध्यक्ष। सी. नवनिर्वाचित लोकसभा के सबसे वरिष्ठ सदस्यों में से एक। डी. निवर्तमान लोकसभा में विपक्षी दल के नेता।
सही उत्तर है सी. नवनिर्वाचित लोकसभा के सबसे वरिष्ठ सदस्यों में से एक। सवाल प्रोटेम स्पीकर का कार्य है। ए. अध्यक्ष की अनुपस्थिति में सदन की कार्यवाही का संचालन करें। बी. सदस्यों को शपथ दिलाता है। सी. एक अध्यक्ष के रूप में कार्य करना जब अध्यक्ष चुने जाने की संभावना नहीं है। डी. केवल जांचें कि सदस्यों के चुनाव प्रमाण पत्र क्रम में हैं या नहीं। सही उत्तर है बी. सदस्यों को शपथ दिलाता है। सवाल लोकसभा अध्यक्ष अपने निर्णायक मत का ही प्रयोग करता है। ए. मौजूदा सरकार को बचाने के लिए। बी. संवैधानिक संशोधन के मामले में। सी. आपातकाल के मामले में। डी. एक टाई के मामले में जब वोट समान रूप से विभाजित होते हैं। सही उत्तर है डी. एक टाई के मामले में जब वोट समान रूप से विभाजित होते हैं। सवाल संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रदान करता है कि वोटों की समानता के मामले में अध्यक्ष के पास निर्णायक वोट होगा और उसका प्रयोग करेगा? ए. अनुच्छेद निन्यानवे, बी. अनुच्छेद 103, सी. अनुच्छेद 100, डी. अनुच्छेद 102। सही उत्तर है सी. अनुच्छेद 100। सवाल लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? A. Mavalankar, B. Hukum Singh, C. B D Jatti, D. V V Giri. सही उत्तर है ए. मावलंकर। सवाल पहला अध्यक्ष जिसके खिलाफ लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था। A. B R Jakhar, B. G V Mavalankar, C. Hukum Singh, D. K S Hegde. सही उत्तर है बी. जी वी मावलंकर। सवाल लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष है। A. Vijay Lakshmi Pandit, B. Sucheta Kripalani, C. Tarkeshwari Sinha, D. Meira Kumar.
सही उत्तर है डी. मीरा कुमार। सवाल निम्नलिखित में से किस चरण में LokSabha में किसी विधेयक पर सामान्य चर्चा होती है? ए. विधेयक पेश करने के दौरान, बी. दूसरे पढ़ने के दौरान, सी. रिपोर्ट चरण के दौरान, डी. तीसरे पढ़ने के दौरान। सही उत्तर है बी. दूसरे पढ़ने के दौरान। सवाल यदि उपाध्यक्ष LokSabha की अध्यक्षता कर रहा है तो उसके पास अधिकार है। ए. इसके विचार विमर्श में भाग लें। बी. सदस्य के रूप में सदन के समक्ष किसी प्रस्ताव पर मतदान करें। सी. मत बराबर होने की स्थिति में मतदान करें। डी. अध्यक्ष के अनुपस्थित होने की स्थिति में संसद के सदन की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करने का अधिकार नहीं है। सही उत्तर है सी. मत बराबर होने की स्थिति में मतदान करें। सवाल निम्नलिखित में से कौन LokSabha का पहला आदिवासी अध्यक्ष था? A. G V Mavalankar, B. G M C Joshi, C. Manohar Joshi, D. P A Sangma. सही उत्तर है डी. पी ए संगमा। सवाल RajyaSabha में राज्यों का प्रतिनिधित्व आधारित है। ए. सभी राज्यों के लिए समान, बी. उनकी जनसंख्या का अनुपात, सी. उनके क्षेत्र का अनुपात, डी. उनके राजस्व का अनुपात। सही उत्तर है बी. उनकी जनसंख्या का अनुपात। सवाल काउंसिल ऑफ स्टेट्स के सदस्य किसके द्वारा चुने जाते हैं? ए. राज्यों की विधानसभा के सदस्य, बी. राज्यों की विधान परिषद के सदस्य, सी. विधानसभा और परिषद दोनों के सदस्य, डी. नगर पालिकाओं और ग्राम पंचायत के सदस्य। सही उत्तर है ए. राज्यों की विधानसभा के सदस्य। सवाल RajyaSabha का पहली बार गठन किस वर्ष किया गया था? ए. 1950, बी. 1951, सी. 1952, डी. 1953।
सही उत्तर है सी उन्नीस सौ बावन। सवाल RajyaSabha में होते हैं। ए. 280 सदस्य जिनमें से 20 सदस्य भारत के राष्ट्रपति द्वारा नामित किए जाते हैं। बी. 275 सदस्यों में से 18 सदस्यों को भारत के राष्ट्रपति द्वारा नामित किया गया है। सी. 250 सदस्यों में से 12 सदस्यों को भारत के राष्ट्रपति द्वारा नामित किया जाता है। डी. दो सौ बावन सदस्य जिनमें से 12 सदस्य भारत के राष्ट्रपति द्वारा नामित किए जाते हैं। सही उत्तर है सी. 250 सदस्यों में से 12 सदस्यों को भारत के राष्ट्रपति द्वारा नामित किया जाता है। सवाल राज्य परिषद के सदस्य का कार्यकाल कितना होता है? ए. तीन साल, बी. पाँच साल, सी. छह साल, डी. दो साल। सही उत्तर है सी. छह साल। सवाल RajyaSabha का सदस्य निर्वाचित होता है। ए. चार साल के लिए, बी. पाँच साल के लिए, सी. छह साल के लिए, डी. जीवन भर के लिए। सही उत्तर है सी. छह साल के लिए। सवाल RajyaSabha को स्थायी सदन कहा जाता है क्योंकि ए. सभी सदस्य आजीवन हैं, बी. इसे भंग नहीं किया जा सकता है, सी. कुछ सदस्य हर दो साल के बाद सेवानिवृत्त होते हैं, डी. दोनों बी और सी सच हैं। सही उत्तर है बी. इसे भंग नहीं किया जा सकता है। सवाल हमारे संविधान के अनुसार RajyaSabha ए. दो साल में एक बार भंग हो जाता है, बी. हर पाँच साल में भंग कर दिया जाता है, सी. हर छह साल में भंग कर दिया जाता है, डी. विघटन का विषय नहीं है। सही उत्तर है डी. विघटन का विषय नहीं है। सवाल RajyaSabha को भंग करने का अधिकार निहित है। ए. राष्ट्रपति, बी. उपाध्यक्ष, सी. सुप्रीम कोर्ट, डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही उत्तर है डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं। सवाल RajyaSabha के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ए. यह विघटन के अधीन नहीं है। बी. इसके सदस्यों को राज्यों में क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों से सीधे चुनाव द्वारा चुना जाता है। सी. RajyaSabha के अध्यक्ष के रूप में जल्द से जल्द एक सदस्य का चयन करना आवश्यक है। डी. भारत के महान्यायवादी को RajyaSabha में बोलने का अधिकार नहीं है। सही उत्तर है ए. यह विघटन के अधीन नहीं है। सवाल RajyaSabha को कैसे भंग किया जाता है? ए. अध्यक्ष के कार्यकाल के अंत में। बी. राष्ट्रपति पाँच साल बाद भंग कर देता है। सी. स्वचालित रूप से LokSabha के साथ भंग हो जाता है। डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं। सवाल RajyaSabha में राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्यों की संख्या होती है। ए. दस, बी. पंद्रह, सी. बारह, डी. बीस। सही उत्तर है सी. बारह। सवाल RajyaSabha के लिए मनोनीत होने वाली पहली अभिनेत्री। A. Jayalalithaa, B. Nargis Dutt, C. Vyjayanthimala, D. Devika Rani. सही उत्तर है बी. नरगिस दत्त। सवाल RajyaSabha के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ए. इसके एक तिहाई सदस्य हर दो साल में सेवानिवृत्त होते हैं। बी. इसके आधे सदस्य हर दो साल में सेवानिवृत्त होते हैं। सी. इसके आधे सदस्य हर तीन साल में सेवानिवृत्त होते हैं। डी. इसके एक तिहाई सदस्य हर तीन साल में सेवानिवृत्त होते हैं। सही उत्तर है ए. इसके एक तिहाई सदस्य हर दो साल में सेवानिवृत्त होते हैं। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा RajyaSabha की अनन्य शक्ति के अंतर्गत आता है? ए. नई अखिल भारतीय सेवाओं का निर्माण। बी. आकस्मिक रिक्ति के दौरान भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव। सी. किसी भी राज्य की विधान परिषद का उन्मूलन। डी. इसके अध्यक्ष को हटाना।
सही उत्तर है ए. नई अखिल भारतीय सेवाओं का निर्माण। सवाल राज्य सूची के किसी मामले पर संसद की कानून बनाने की शक्ति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए. RajyaSabha को ये घोषित करना होगा कि यह राष्ट्रीय हित में आवश्यक होगा। बी. RajyaSabha द्वारा उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई सदस्यों द्वारा एक संकल्प पारित किया गया है। सी. कानून पूरे या देश के किसी भी हिस्से के लिए हो सकता है। डी. केवल RajyaSabha राष्ट्रीय हित में राज्य सूची में किसी मामले के संबंध में कानून बना सकती है। सही उत्तर है डी. केवल RajyaSabha राष्ट्रीय हित में राज्य सूची में किसी मामले के संबंध में कानून बना सकती है। सवाल भारत की संसद राष्ट्रीय हित में राज्य सूची में किसी भी मद पर कानून बनाने की शक्ति प्राप्त करती है यदि उस आशय का एक संकल्प द्वारा पारित किया जाता है। ए. LokSabha अपनी कुल सदस्यता के एक साधारण बहुमत से। बी. LokSabha अपनी कुल सदस्यता के दो तिहाई से कम बहुमत से नहीं। सी. RajyaSabha अपनी कुल सदस्यता के एक साधारण बहुमत से। डी. RajyaSabha अपने उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई बहुमत से। सही उत्तर है डी. RajyaSabha अपने उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई बहुमत से। सवाल भारत के संविधान द्वारा RajyaSabha को निम्नलिखित में से कौन सी विशेष शक्तियां प्रदान की गई हैं? ए. किसी राज्य के मौजूदा क्षेत्र को बदलने और राज्य का नाम बदलने के लिए। बी. राज्य सूची में कानून बनाने और एक या अधिक अखिल भारतीय सेवाओं को बनाने के लिए संसद को सशक्त बनाने के लिए एक प्रस्ताव पारित करने के लिए। सी. राष्ट्रपति की चुनाव प्रक्रिया में संशोधन करना और राष्ट्रपति की सेवानिवृत्ति के बाद उनकी पेंशन का निर्धारण करना। डी. चुनाव आयोग के कार्यों का निर्धारण करने के लिए और चुनाव आयुक्तों की संख्या निर्धारित करने के लिए।
सही उत्तर है बी. राज्य सूची में कानून बनाने और एक या अधिक अखिल भारतीय सेवाओं को बनाने के लिए संसद को सशक्त बनाने के लिए एक प्रस्ताव पारित करने के लिए। सवाल भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची में किसी भी मामले पर कानून बनाने का अधिकार देता है? ए. अनुच्छेद 115, बी. अनुच्छेद 116, सी. अनुच्छेद 226, डी. अनुच्छेद दो सौ उनचास। सही उत्तर है डी. अनुच्छेद दो सौ उनचास। सवाल संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत RajyaSabha द्वारा पारित एक प्रस्ताव जो संसद को राष्ट्रीय हित में राज्य के विषय पर कानून बनाने का अधिकार देता है, एक अवधि के लिए लागू रहता है। ए. छह महीने से अधिक नहीं, बी. दो साल से अधिक नहीं, सी. एक वर्ष से अधिक नहीं, डी. असीमित समय का। सही उत्तर है सी. एक वर्ष से अधिक नहीं। सवाल RajyaSabha में सरकार की विफलता का क्या परिणाम होता है? ए. प्रधानमंत्री अपना इस्तीफा देता है, बी. संसद भंग हो जाएगी, सी. राष्ट्रपति शासन का संचालन, डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत के संविधान की चौथी अनुसूची का सही वर्णन करता है? ए. ये संघ और राज्यों के बीच शक्तियों के वितरण को सूचीबद्ध करता है। बी. इसमें संविधान में सूचीबद्ध भाषाएं शामिल हैं। सी. इसमें जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के प्रावधान शामिल हैं। डी. ये राज्यों की परिषद में सीटों का आवंटन करता है। सही उत्तर है डी. ये राज्यों की परिषद में सीटों का आवंटन करता है। सवाल राज्यों के निम्नलिखित युग्मों में से किस एक का RajyaSabha में समान प्रतिनिधित्व है? ए. आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र, बी. आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, सी. गुजरात और मध्य प्रदेश, डी. महाराष्ट्र और तमिलनाडु।
सही उत्तर है सी. गुजरात और मध्य प्रदेश। सवाल RajyaSabha में उत्तर प्रदेश को आवंटित सीटें आवंटित सीटों की कुल संख्या है। ए. आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश, बी. आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, सी. बिहार और गुजरात, डी. महाराष्ट्र और कर्नाटक। सही उत्तर है डी. महाराष्ट्र और कर्नाटक। सवाल राज्यों की परिषद में उन्हें आवंटित सीटों के साथ राज्यों की सूची नीचे दी गई है। इनमें से कौन सुमेलित नहीं है? ए. मध्य प्रदेश 16, बी. महाराष्ट्र 19, सी. तमिलनाडु 18, डी. पश्चिम बंगाल 16। सही उत्तर है ए. मध्य प्रदेश 16। सवाल निम्नलिखित राज्यों में से किस RajyaSabha में निर्वाचित सदस्यों की संख्या सबसे कम है? A. Chhattisgarh, B. Himachal Pradesh, C. Jharkhand, D. Gujarat. सही उत्तर है बी. हिमाचल प्रदेश। सवाल राज्यों की परिषद RajyaSabha के अध्यक्ष हैं। ए. राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त, बी. संसद द्वारा चुने गए, सी. उपाध्यक्ष पदेन अध्यक्ष होता है, डी. राज्य परिषद के सदस्यों द्वारा चुने गए। सही उत्तर है सी. उपाध्यक्ष पदेन अध्यक्ष होता है। सवाल किस सदन में पीठासीन अधिकारी उस सदन का सदस्य नहीं होता है? A. Rajya Sabha, B. Lok Sabha, C. Vidhan Sabha, D. Vidhan Parishad. सही उत्तर है ए. RajyaSabha. सवाल RajyaSabha का पदेन सभापति होता है। ए. उपाध्यक्ष, बी. राष्ट्रपति, सी. प्रधानमंत्री, डी. अध्यक्ष। सही उत्तर है ए. उपाध्यक्ष। सवाल निम्नलिखित में से किस सदन की अध्यक्षता एक गैर सदस्य द्वारा की जाती है? ए. LokSabha, बी. राज्य विधानसभा, सी. RajyaSabha, डी. उपर्युक्त में से कोई नहीं।
सही उत्तर है सी. RajyaSabha. सवाल निम्नलिखित में से कौन RajyaSabha का सभापति है? ए. प्रधानमंत्री, बी. भारत के उपराष्ट्रपति, सी. इस पद कार्यालय के लिए चुने गए व्यक्ति, डी. भारत के राष्ट्रपति। सही उत्तर है बी. भारत के उपराष्ट्रपति। सवाल निम्नलिखित में से कौन RajyaSabha का सदस्य रहते हुए LokSabha के विचार विमर्श में भाग ले सकता है? ए. RajyaSabha के मनोनीत सदस्य जो एक क्षेत्र में विशेषज्ञ हैं। बी. RajyaSabha के उपाध्यक्ष। सी. मंत्री जो RajyaSabha के सदस्य हैं। डी. RajyaSabha में सदन के नेता। सही उत्तर है सी. मंत्री जो RajyaSabha के सदस्य हैं। सवाल राज्यों की परिषद के लिए उम्मीदवार होने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु है। ए. 25 साल, बी. 30 साल, सी. 32 साल, डी. 35 साल। सही उत्तर है बी. 30 साल। सवाल RajyaSabha की नियत संख्या कितनी होती है? ए. 220, बी. 230, सी. 210, डी. 250। सही उत्तर है डी. 250। सवाल अगर RajyaSabha द्वारा धन विधेयक में पर्याप्त संशोधन किया जाता है तो क्या होगा? ए. लोकसभा अभी भी RajyaSabha की सिफारिशों को स्वीकार करने या स्वीकार नहीं करने वाले बिल के साथ आगे बढ़ सकती है। बी. लोकसभा बिल पर आगे विचार नहीं कर सकती है। सी. लोकसभा विधेयक को पुनर्विचार के लिए RajyaSabha को भेज सकती है। डी. राष्ट्रपति विधेयक पारित करने के लिए एक संयुक्त बैठक बुला सकते हैं। सही उत्तर है ए. लोकसभा अभी भी RajyaSabha की सिफारिशों को स्वीकार करने या स्वीकार नहीं करने वाले बिल के साथ आगे बढ़ सकती है। सवाल संसद का गठन किसके द्वारा पूरा किया जाता है? ए. केवल लोगों का सदन, बी. लोगों की सभा और प्रधानमंत्री, सी. लोगों की सभा, राज्यों की परिषद और प्रधानमंत्री, डी. लोगों की सभा, राज्यों की परिषद और राष्ट्रपति।
सही उत्तर है डी. लोगों की सभा, राज्यों की परिषद और राष्ट्रपति। सवाल भारतीय संसद में शामिल हैं। ए. लोकसभा और राज्यसभा, बी. लोकसभा, राज्यसभा और प्रधानमंत्री, सी. अध्यक्ष और लोकसभा, डी. राष्ट्रपति और संसद के दोनों सदन। सही उत्तर है डी. राष्ट्रपति और संसद के दोनों सदन। सवाल संसद की एक वर्ष में अधिकतम कितनी बार बैठक होनी है? ए. एक बार, बी. दो बार, सी. तीन बार, डी. चार बार। सही उत्तर है बी. दो बार। सवाल संसद के लगातार दो सत्रों के बीच कितना अंतराल होना चाहिए? ए. चार महीने, बी. छह महीने, सी. एक वर्ष, डी. राष्ट्रपति द्वारा तय किया गया। सही उत्तर है बी. छह महीने। सवाल निम्नलिखित में से कौन भारतीय संसद का गठन करता है? ए. राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, बी. लोकसभा, राज्यसभा और प्रधानमंत्री, सी. लोकसभा, राज्यसभा और संसदीय मामलों के मंत्री, डी. लोकसभा, राज्यसभा और संसद सचिवालय। सही उत्तर है ए. राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। सवाल निम्नलिखित में से कौन कौन संसद का अभिन्न अंग नहीं है? ए. राष्ट्रपति, बी. उपाध्यक्ष, सी. लोकसभा, डी. राज्यसभा। सही उत्तर है बी. उपाध्यक्ष। सवाल संसद विधानसभा की सदस्यता समाप्त की जा सकती है यदि वह संबंधित सदन को सूचित किए बिना कितने समय तक अनुपस्थित रहता है? ए. साठ दिन, बी. नब्बे दिन, सी. एक सौ बीस दिन, डी. एक सौ पचास दिन। सही उत्तर है ए. साठ दिन। सवाल पहली बार किसी सांसद विधायक को बिना अनुमति सदन की लगातार साठ बैठकों से अनुपस्थित रहने के आधार पर सदस्यता से अयोग्य घोषित किया गया। के सदस्य थे? ए. राज्यों की परिषद, बी. लोगों का घर, सी. पंजाब विधानसभा, डी. राजस्थान विधानसभा।
सही उत्तर है ए. राज्यों की परिषद। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान भारत के संविधान के तहत संसद सदस्यों के विशेषाधिकारों और उन्मुक्तियों से संबंधित है? ए. अनुच्छेद 104, बी. अनुच्छेद 105, सी. अनुच्छेद 82, डी. अनुच्छेद 117। सही उत्तर है बी. अनुच्छेद 105।